Good morning everyone, welcome to the channel. आज हम आज के करंट अफेयर आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं और शुरू कर, ठीक है, अब क्वेश्चंस पर आते हैं। पहला क्वेश्चन है, when was safer internet day celebrated in the year 2023? Safer internet day ये सेलिब्रेट होता है 7 फरवरी को। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। और थीम यहाँ पर देख सकते हैं, together for a better internet. एक चीज़ और याद रखिएगा, 7 फरवरी हर साल नहीं होता है, second day of the second week of February को ये हर साल सेलिब्रेट किया जाता है। इस बार ये 7 फरवरी को था। थीम आपको याद रखनी है। यहाँ कुछ और जनवरी के इंपॉर्टेंट डेज़ हैं, क्योंकि जनवरी पूरा निकल चुका है। तो 1 जनवरी को होता है डीआरडीओ डे, 1 जनवरी को ही ग्लोबल फैमिली डे होता है, 4 जनवरी वर्ल्ड ब्रेल डे, 6 जनवरी world day of war orphans, 9 जनवरी प्रवासी भारतीय दिवस, 10 जनवरी वर्ल्ड हिंदी डे, 12 जनवरी नेशनल यूथ डे और, और इंटरनेशनल यूथ डे होता है 12 अगस्त को। 10 जनवरी था वर्ल्ड हिंदी डे और नेशनल हिंदी डे ये होता है 14 सितंबर को। 15 जनवरी इंडियन आर्मी डे, 23 जनवरी पराक्रम दिवस, 24 जनवरी नेशनल गर्ल चाइल्ड डे, 24 जनवरी को ही इंटरनेशनल एजुकेशन डे होता है और नेशनल एजुकेशन डे होता है 11 नवंबर। फिर है नेशनल वोटर्स डे 25 जनवरी, नेशनल टूरिज्म डे 25 जनवरी और इंटरनेशनल या फिर वर्ल्ड टूरिज्म डे होता है 27 सितंबर। और लास्ट में 30 जनवरी होता है शहीद दिवस या फिर martyrs day. RBI has increased the repo rate to how many basis point? RBI ने रेपो रेट को बढ़ाया है और कितना बढ़ाया है? 0.25 बेसिस पॉइंट्स तक बढ़ा दिया है। अब कितना हो गया है? तो 6.5% हो गया है repo rate in the bi monthly monetary policy review. और देखिए monetary policy committee, I think हमने पहले भी इसको डिस्कस किया है। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी बनाई गई थी जिसका क्या काम है, जो इन्फ्लेशन है उसको कंट्रोल में करना। और इन्फ्लेशन को कंट्रोल में करने के लिए क्या करती है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, कि जो हमारी रेपो रेट है या फिर सीआरआर है, एसएलआर है, bank rate, reverse repo rate, इन सभी को वो इनके जो इंटरेस्ट है ना, इनकी जो दर है, ब्याज दर, उनको डिसाइड कर, करने का काम एमपीसी करती है। I hope ये सारे टर्म्स आपको पता होंगे, इकोनॉमिक्स में आपने पढ़े ही होंगे। और एमपीसी जो है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, इसमें कुल 6 मेंबर्स होते हैं। 3 मेंबर आरबीआई से होते हैं, 3 मेंबर सरकार के द्वारा अपॉइंट किए जाते हैं। एमपीसी का हेड कौन होता है? आरबीआई के गवर्नर जो हैं वो इसको, वो इसके चेयरमैन होते हैं, वो इसको हेड करते हैं। रेपो रेट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि रेपो रेट के ज़रिए ही, जैसे एमएसएफ है उसका डिसीजन भी रेपो रेट के ज़रिए होता है। जितना भी रेपो रेट होगा उसका 0.25 बेसिस, बेसिस पॉइंट ज़्यादा हमेशा एमएसएफ होता है। तो 6.25 कितना, 6.5% रेपो रेट है तो एमएसएफ कितना हो गया, 6.75%। ठीक है, इसी तरह से कुछ और रेट्स भी रेपो रेट के अकॉर्डिंग ही डिसाइड किए जाते हैं, इसीलिए इंपॉर्टेंट है। रेपो रेट क्योंकि बात हुई है इसके यहाँ पर, तो इसका मीनिंग देख लेते हैं। रेपो रेट वो रेट होता है जिस पर सेंट्रल बैंक जो है ना वो कमर्शियल बैंक्स या फिर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को मनी देती है, ऋण देती है, उधार देती है।
और उधार किस रूप में देखती है तो देती है तो जो भी कमर्शियल बैंक्स हैं हमारे यहाँ, उनके पास जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ होती है, जब भी पैसा चाहिए होता है अदर बैंक्स को, कमर्शियल बैंक्स को, तो वो क्या करते हैं, सेंट्रल बैंक जो कि हमारे आरबीआई, आरबीआई के पास अपने पास रखी हुई गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ बेच देते हैं और बेचने के बाद वो उनको पैसा मिल जाता है। अब देखिए बेचने का भी ये है कि मान लीजिए ये कमर्शियल बैंक है, ये है हमारा आरबीआई। कमर्शियल बैंक ने आरबीआई को जो जी सेक्स हैं गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ ये दिए और आरबीआई ने इन्हें क्या दे दिया, पैसा दे दिया। लेकिन यहाँ पर बेचने का मतलब ये नहीं होता कि परमानेंट बेच दिया गया है, एक इस तरह के कॉन्ट्रैक्ट के रूप में बेचा जाता है कि हम आपको अभी ये जी सेक्स दे रहे हैं, इनके बदले आप हमें पैसा दीजिए, उस पैसे पर हम आपको इंटरेस्ट देते रहेंगे। इंटरेस्ट कौन से रेट पर देंगे, रेपो रेट पर। लेकिन ये जी सेक्स आरबीआई को देने के पीछे ये वादा भी एक होता है कि हम फ्यूचर में आपसे ये जी सेक्स वापस ले लेंगे। ठीक है, तो फ्यूचर में जब भी ऐसा होता है कि मार्केट में मनी बहुत ज़्यादा हो गई है या फिर इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा हो गया है, तो आरबीआई ये जी सेक्स कमर्शियल बैंक को वापस बेच देता है और कमर्शियल बैंक आरबीआई को पैसा दे देते हैं। और बेसिकली यही तरीका होता है इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने का। इन्फ्लेशन कब होता है, जब मार्केट में बहुत ज़्यादा पैसा है। ठीक है, एक रीज़न ये भी होता है इन्फ्लेशन का। तो पैसा है मतलब कमर्शियल बैंक के पास पैसा है, क्योंकि अगर लोगों के पास पैसा होगा तो वो बैंक के पास आएंगे जमा करने के लिए। ठीक है, मतलब पैसा है मार्केट में, इसी वजह से इन्फ्लेशन है ज़्यादा। तो फिर उस दशा में क्या किया जाता है, आरबीआई जी सेक सारी गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ को बेच देता है। बेचेगा तो क्या करेगा, कमर्शियल बैंक पैसा देंगे आरबीआई को, और अगर आरबीआई को पैसा दे देंगे इनके पास पैसा कम बचेगा, तो जो इन्फ्लेशन है कंट्रोल में आ जाएगा, और इसी रीज़न से बढ़ाया गया है। तो यही होता है रेपो रेट, आप समझ गए होंगे। रेपो रेट वो रेट है जिस पर आरबीआई जी सेक के बदले कमर्शियल बैंक्स को पैसा देता है। ठीक है, अभी यहाँ देख लेते हैं आरबीआई के बारे में कुछ चीज़ें। तो Reserve Bank of India full form है, 1 अप्रैल 1935 को स्थापना हुई थी। नेशनलाइज हुआ था 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास, नाइनटीन फोर्टी नाइन को। हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र में। आरबीआई किस कमीशन के आधार पर या सिफारिश पर सेटअप किया गया था? तो आरबीआई की स्थापना हुई थी हिल्टन यंग कमीशन की सिफारिश के आधार पर। आरबीआई के पहले गवर्नर थे सर ऑसबोर्न स्मिथ। पहले इंडियन गवर्नर कौन थे? C D Deshmukh. Twenty fifth governor Shaktikanta Das हैं। आरबीआई के डेप्यूटी, डेप्यूटी गवर्नर 4 होते हैं, मतलब टोटल आरबीआई में 5 हेड होते हैं, एक गवर्नर और पा-, 4 होते हैं डिप्यूटी गवर्नर। और ये डिप्यूटी गवर्नर इस समय कौन है? टी रविशंकर हैं, मुकेश कुमार जैन, माइकल डी पात्रा और M Rajeshwar Rao. Next question पर चलते हैं। K Satyanarayana Raju has been appointed as MD and CEO of which bank? तो आप ऑप्शंस में भी यहाँ जो पिक्चर इसमें भी देख रहे होंगे, केनरा बैंक है। अम, केनरा बैंक के एमडी और सीईओ के सत्यनारायण राजू को अपॉइंट किया गया है। किसे रिप्लेस करेंगे? एलवी प्रभाकर को। केनरा बैंक नेशनलाइज हुआ था 1969 में। नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन कौन है? विजय श्रीरंगम है। केनरा बैंक का हेडक्वार्टर है बेंगलुरु कर्नाटका में और टैगलाइन इसकी है टुगेदर we can.
यहाँ बैंक के जो अदर बैंक्स हैं उनके एमडी और सीईओ देख लेते हैं। बंधन बैंक के हैं चंद्रशेखर घोष, पंजाब नेशनल बैंक के हैं अतुल कुमार गोयल, आईसीआईसीआई बैंक के संदीप बख्शी, एचडीएफसी बैंक के हैं शशिधर जगदीशन, एक्सिस बैंक के हैं Amitabh Chaudhry, bank of India के Atanu Kumar Das, central bank of India के हैं एमवी राव, कोटक महिंद्रा बैंक के हैं उदय कोटक, फिर महिंद्रा फाइनेंस के हैं रॉल रेबेलो, इनको रिसेंटली अपॉइंट किया गया है। इंडियन ओवरसीज़ बैंक के हैं पीबी सेन गुप्ता। और यहाँ ब्रैकेट में आपको इनके हेडक्वार्टर्स, इन बैंक के हेडक्वार्टर्स देखने को मिलेंगे। Which of the following has become the first municipal corporation to launch green bond? पहला म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन जिसने ग्रीन बॉन्ड लॉन्च किया वो है इंदौर। इंदौर कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में है। इंदौर हमने देखा भी है, इंदौर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन ने लगातार छः बार जीता है, टॉप रैंक की है क्लीनलीनेस सर्वे में। और इसी के साथ ये बना देश का पहला civic body to launch green bonds. अच्छा, ग्रीन बॉन्ड्स क्या है? तो ये भी इकोनॉमी का टर्म है। ग्रीन बॉन्ड बॉन्ड्स क्या होते हैं? बॉन्ड्स एक इस तरह के प्रॉमिस नोट होते हैं कंपनीज के द्वारा या फिर बैंक के द्वारा बॉन्ड जमा किए जाते हैं ताकि कुछ पैसा इकट्ठा किया जा सके किसी फील्ड में कहीं पर निवेश करने के लिए। ग्रीन बॉन्ड्स क्या है? तो ऐसे बॉन्ड जो जारी किए जा रहे हैं ऐसे प्रोजेक्ट्स के लिए जो एनवायरनमेंट के लिए शुरू करने हो, ठीक है, एनवायरनमेंट फ्रेंडली प्रोजेक्ट्स के लिए पैसा इकट्ठा करने के लिए, निवेश के लिए बॉन्ड जारी किए जाते हैं, इन्हें बोलते हैं ग्रीन बॉन्ड। और भारत में पहला म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन जिसने ये बॉन्ड जारी किए हैं वो है इंदौर। यहाँ पर कुछ एमपी से रिलेटेड करंट अफेयर देख लेते हैं। तो एमपी गवर्नमेंट ने भोपाल के इस्लाम नगर विलेज का नाम चेंज करके जगदीशपुर कर दिया है। इसके अलावा हबीबगंज रेलवे स्टेशन जो एमपी में है उसका नाम रानी कमलापति रेलवे स्टेशन किया गया। लाल पानी रेलवे स्टेशन इंदौर में है, इसका भी नाम चेंज करके तांतिया मामा रेलवे स्टेशन किया गया। इंदौर को डिक्लेयर किया गया इंडिया का first water plus certified city in 2021। India का पहला जियो पार्क ये कहाँ पर है? Lamheta village on the banks of Narmada river in Jabalpur, Madhya Pradesh. India का पहला बायोमास बेस्ड हाइड्रोजन प्लांट ये खंडवा डिस्ट्रिक्ट एमपी में इसको सेटअप किया गया, इस्टेब्लिश किया गया। Aaron Finch retired from international cricket, he is from which country? तो ये ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग करते हैं, ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेटर हैं। Australia T twenty captain Aaron Finch, इन्होंने अपना रिटायरमेंट अनाउंस कर दिया है। इनकी कैप्टनसी के अंदर ऑस्ट्रेलिया ने first ICC T twenty world cup 2021 में जीता था अगेंस्ट न्यूजीलैंड। कहाँ हुए थे ये? दुबई यूएई में। और recently Indian cricketer Joginder Sharma ने भी अपना रिटायरमेंट अनाउंस किया है।
यहाँ आईसीसी अवार्ड्स देख लेते हैं मेंस कैटेगरी में, तो ICC men's cricketer of the year रहे बाबर आजम पाकिस्तान के। ICC men's ODI cricket of the year ये रहे Babar Azam. C men's T twenty I cricketer of the year Surya Kumar Yadav India के। ICC men's test cricketer of the year रहे Ben Stokes. ICC spirit of cricket award Asif Sheikh Nepal के। ICC emerging men's cricketer of the year Marco Jansen, ये हैं साउथ अफ्रीका के। ICC men's associate cricketer of the year Gerhard Erasmus, ये नामीबिया से हैं। और ICC umpire of the year जिन्हें मिलता है डेविड डेविड शेफर्ड अवार्ड, ये रहे रिचर्ड इलिंगवर्थ इंग्लैंड के, ये एम्पायर हैं। आईसीसी विमेंस अवार्ड्स देखें तो ICC women's cricketer of the year रहे नैट स्कीवर इंग्लैंड की। ICC women's ODI cricketer of the year Nat Sciver same. उसके बाद ICC women's T twenty I cricketer of the year रही तहीला मैकग्रथ, ये ऑस्ट्रेलिया की हैं। ICC emerging women's cricketer of the year रही रेणुका सिंह भारत से। ICC women's associate cricketer of the year रही ईशा ओझा, ये यूएई की क्रिकेटर हैं। Which country has become the largest producer of milk in the world? तो ये है भारत, जो बन गया है दुनिया का सबसे अधिक मिल्क प्रोड्यूस करने वाली कंट्री। जो डेटा है आया है food and agriculture organisation corporate statistical के द्वारा, इसके ज़रिए इंडिया बन गया है हाईएस्ट मिल्क प्रोड्यूसर, जिसकी रैंक फर्स्ट है। और ग्लोबल मिल्क प्रोडक्शन जो है उसमें भारत का योगदान है 24%। सेकेंड नंबर पर है चाइना। यहाँ देख लेते हैं हमारे union minister of fisheries animal husbandry and dairying कौन है? श्री पुरुषोत्तम रूपाला हैं। वर्ल्ड मिल्क डे कब होता है? 1 जून को होता है। 2022 में इसकी थीम थी dairy net zero. National milk day होता है 26 नवंबर को। 26 नवंबर को क्यों होता है? क्योंकि इस दिन बर्थ एनिवर्सरी होती है वर्गीस कुरियन की। वर्गीस कुरियन वही हैं जिन्हें फादर ऑफ वाइट रेवोल्यूशन के नाम से जाना जाता है। भारत में मिल्क रेवोल्यूशन जो है उसका श्रेय इन्हीं को जाता है। और भारत में भी अगर देखें हाईएस्ट मिल्क प्रोड्यूसिंग स्टेट कौन सा है तो ये है उत्तर प्रदेश। ठीक है, जितना भी कंट्री का टोटल मिल्क प्रोडक्शन होता है उसका 18% अकेला उत्तर प्रदेश करता है। Who was recently honoured with the Hurun India award? Hurun India award ये दिया गया वीपी नंद कुमार को। ये मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ हैं मणप्पुरम फाइनेंस लिमिटेड के। ठीक है, यहाँ देखते हैं अवार्ड्स कुछ रिवाइज कर लेते हैं। तो Mathrubhumi book of the year ये पेगी मोहन को दिया गया है। Life time achievement honour in UK former Indian prime minister Manmohan Singh को मिला है। एफआईएच प्रेसिडेंट्स अवार्ड 2023 का वी कार्तिकेयन पांडियन को मिला है, उड़ीसा के हैं। पहला एशियन जिसने ऑस्कर नॉमिनेशन जीता है, मतलब ऑस्कर के नॉमिनेशन में शामिल हुई हैं बेस्ट एक्ट्रेस के लिए, ये है मिशेल येहो। फिल्म इनकी कौन सी? Everything everywhere all at once. Subhash Chandra Bose disaster management award 2023 को उड़ीसा को मिला है।
उड़ीसा का जो स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी है उसको मिला है और साथ ही में लुंगले फायर स्टेशन को। Pandit Hariprasad Chaurasia life time achievement award doctor Prabha Atre को दिया गया है। Which state government launch the country's first new mobility focused cluster? ये जो है लॉन्च किया गया तेलंगाना सरकार के द्वारा लॉन्च किया है तेलंगाना कंट्री का पहला न्यू मोबिलिटी फोकस्ड क्लस्टर जिसका नाम है तेलंगाना मोबिलिटी वैली। इसका मेन एम क्या है? To attract investment of around fifty thousand crore and generate more than four lakh jobs in the next five years. ठीक है, नेक्स्ट यहाँ देखते हैं तेलंगाना से रिलेटेड कुछ चीज़ें। तो तेलंगाना स्थापना हुई थी 2 जून 2014 को, आंध्र प्रदेश से अलग होकर बना था। कैपिटल है हैदराबाद, गवर्नर है तमिलिसाई सौंदरराजन, सीएम है के चंद्रशेखर राव। मुकर्रम जाह बहादुर आपने देखा होगा ये एट्थ निजाम है हैदराबाद के, जिनकी टर्की में मृत्यु हो गई थी। हैदराबाद और मुंबई ये हैं tree city of world for 2021, UN के द्वारा ही घोषित किया गया था। इंडिया का पहला फ्लो केमिस्ट्री टेक्नोलॉजी हब ये कहाँ पर है? Doctor Reddy's institute of life sciences Hyderabad में है। इंडिया का पहला गोल्ड एटीएम और वर्ल्ड का पहला रियल टाइम गोल्ड एटीएम ये बेगमपेट हैदराबाद में। फिर उसके बाद रिद्धेश्वर टेम्पल ये आ, ये भी है तेलंगाना में। इसे रामप्पा टेम्पल के नाम से भी जानते हैं और ये बना था इंडिया का thirty ninth UNESCO world heritage site. इसे कंस्ट्रक्ट किया गया था 1213 एडी में काकतीय एम्पायर के दौरान। और काकतीय एम्पायर में एक रुचेल रुचेरला रुद्र थे, काकतीय किंग गणपति देव के जनरल थे, इनके द्वारा ही रामप्पा टेम्पल बनाया गया था। Who launched cross border UPI payments service? तो ये लॉन्च किया है फ़ोनपे ने। फ़ोनपे ऐसा करने वाला पहला इंडियन फिनटेक ऐप बन गया है जिसने इस तरह की सर्विस शुरू की है। इसके ज़रिए जितने भी इंडियन यूज़र्स हैं फ़ोनपे के, वो यूपीआई का इस्तेमाल करके फॉरेन बिजनेस कर पाएंगे। यूज़र्स एबल होंगे to make direct payments in a foreign currency from their Indian bank. ठीक है, तो ये सुविधा देने वाला पहला फिनटेक ऐप बन गया है PhonePe. Centre appointed how many जजेस to Supreme Court? Supreme Court में अभी कितने नए जजेस को अपॉइंट किया गया है? तो पाँच ये संख्या है। और अब कितनी स्ट्रेंथ हो गई है? 32। एक्सपेक्टेड कितनी है? 34, मतलब संविधान में जो बताई गई है कि कितनी स्ट्रेंथ होनी चाहिए 34। और फिलहाल अगर हम देखें कितने अपॉइंटेड हो गए हैं इन पांच जजों की नियुक्ति के साथ, तो 32 हो गए हैं। जो जजेस अपॉइंट किए गए हैं वो एक बार देख लेते हैं। तो ये लिस्ट है। जस्टिस पंकज मित्तल ये राजस्थान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस थे जिन्हें सुप्रीम कोर्ट में लाया गया है। जस्टिस संजय करोल ये पटना हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं। जस्टिस पीवी संजय कुमार ये मणिपुर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं। और है नहीं थे बोला जाएगा क्योंकि अब सुप्रीम कोर्ट में इनको जज के रूप में अपॉइंट कर दिया गया है। जस, जस्टिस एहसानुद्दीन अमानुल्लाह ये पटना हाई कोर्ट में जज थे और जस्टिस मनोज मिश्रा ये इलाहाबाद हाई कोर्ट में जज थे जिनको सुप्रीम कोर्ट में नियुक्त किया गया।
एक बार बहुत क्विकली देख लेते हैं कि अपॉइंटमेंट की प्रोसेस क्या होती है सुप्रीम कोर्ट के जजेस के लिए। तो सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट के जज जो होते हैं अपॉइंट किए जाते हैं प्रेसिडेंट के द्वारा। प्रेसिडेंट क्या खुद से अपॉइंट करते हैं अपनी विवेकाधीन शक्तियों से? तो बिल्कुल नहीं। प्रेसिडेंट जजेस को अपॉइंट करते हैं after consulting with the chief justice of India, CJI से कंसल्ट करते हैं। और सीजेआई अकेले एडवाइस नहीं करते हैं। सीजेआई जो कंसल्ट करते हैं तो उसके लिए ज़रूरी है कि एटलीस्ट फोर सीनियर मोस्ट जज होने चाहिए सुप्रीम कोर्ट के, और उनका कोलेजियम बैठकर प्रेसिडेंट को एडवाइस देता है। अब ये भी चीज़ आप अच्छे से याद कर लीजिएगा, ओपिनियन जो चीफ जस्टिस का होता है वो गवर्नमेंट पर बाइंडिंग है। गवर्नमेंट मतलब प्रेसिडेंट, ठीक है। प्रेसिडेंट अपॉइंट कर रहे हैं तो प्रेसिडेंट खुद से तो करते नहीं, गवर्नमेंट को वो सलाह दी जाती है, तो ये सलाह बाइंडिंग है, ठीक है, उनके लिए बाध्य है। अब लास्ट में हम पहुंच गए हैं और ये क्वेश्चन है आपके लिए, which of the planet has most number of moons? किस ग्रह के चंद्रमा चंद्रमाओं की संख्या सबसे ज़्यादा है? ऑप्शंस हैं सैटर्न, यूरेनस, अर्थ या फिर जुपिटर। इसका करंट करेक्ट आंसर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में, और आंसर से रिलेटेड जो फैक्ट आपको याद हो वो भी बताइएगा, ठीक है। तो इसी के साथ होता है वीडियो का अंत। Thank you so much for watching. जय हिंद।